हलो फ्रेंड, वेलकम तो आर चैनल एफेक्टिव स्टड़ी, यहां हम कॉमन केंडिट की लिस्ट देखेंगे और यह टायर 3 के बाद की शीट पर आधारित है, एक इंपॉर्टेंट बात यह है बस इसमें मैं यह ची बता जता हूँ कि आपको जैसे OBC, ST और SC या EWS का कोई बच्चा अगर UR में क्वालिफाई किया है तो उसको इडेंटिफाई नहीं किया जा सकता उस डेटा को यहां पर हमने वही डेटा इडेंटिफाई किया है जहां केटिगरी मेंशन थी तो UR में लिष्ट 2 है आपके स्टेट्स की, लिष्ट 3 है, CPT की लिष्ट 4 है, DEHT है डाइबिंग की और लिष्ट 1 है डबले हो की तो जो स्टेट्स के लिए तीनों लिष्ट में हैं, UR से 107 बच्चे हैं, OBC से 247, ST से 51, ST से 109, EWS से 160 और टोटल 674 बच्चे हैं इसका मतलब क्या हो सकता है कि 624 प्लस के 60 जो minimum marks है, यानि लिष्ट 3 में है तो definite इनके 624 है, प्लस के 60 marks क्योंकि लिष्ट 2 में भी हैं, तो इसका मतलब 684 तो minimum marks है इन 107 बच्चों के, इस तरह से बागी category के लिए लिए भी आप लगा सकते हो, तब ही मैंने आपको कहा था कि JSO के लिए especially 690 प्लस cut-off जाएगी, SI के लिए कम जाएगी, home state आपको मिल जाएगा, इसके बाद next test में list 2 and list 4, यानि कि जिनका DHT और list 2 stats के लिए name है, दौनों list में है, यूर से 184 candidate है, same 470, 114, 201, 274, total 1247, यान रिमें जो 600 करी बच्चे बच गए है, 1862 में सब्टाइट कर लो यानि कि almost 665 नंबर तो minimum है, इन 184 students के, अब इसके साथ बाकी और category का आप calculate कर लेना, यहाँ पर है list 1, list 3 and list 4 का, यानि कि डवल आओ की list, डवल आओ और CPT और DEHT में तीनों में common candidates जो है, वो definitely जो list 3 में होगा, list 4 में तो automatically उसका name होगा, तो यहाँ list 3 और list 1 में इतरह से आप क क्या सकते हो common candidates है, UR में 423, 680, OBC में 151, 289, 281 and 830 बच्चे, अब 710 तो automatic अभी cutoff दे दी गई है, 750 प्लस cutoff जाए कम से कम, डवल यो के लिए, तो बहुत अच्छा खासा competition आप खुद देख पा रहे हो कि सभी बच्चे जो है, वो तीनों list में है, अब इसके बाद list 1, list 2 and list 3 and list 4, जिनका सभी list में name है, SCUR से हैं, 44 candidate, OBC से हैं 114, HT से हैं 30, HC से हैं 58, EWS से 38, 284, total candidate है, अब इसके साथ एक important news और है, इस data को आप जिस सरा से भी उज़ करना चाहो, कर सकते हो, important news JSO के लिए, next exam 2 round 20 होगा, tier 1 में आगर आपको लगता है कि आपकी sufficient mark है, तो आप JSO के लिए preparation करना, और यहाँ पर हमने video course जिसमे complete chapter के explanation, उसमे previous year, chapter wise और year wise के video solution है, जो है question solution मिल जाएंगे आपको, और 2020 तक की complete detail updated रहेगी, हिंदी और English दोनों में है, test series में हमने 20 test दी हुए हैं, 10 practice test हैं, जिनके solution यू मैंशन हैं, और साथ में 10 previous year के set हैं, 2019-20 तक का जो last exam हुआ है, completely chapter wise theories दे रखे हैं, हिंदी और English में, formula bank है, same notation के साथ, और related example है, solution के साथ, तो यह complete material है, और यह course आपको, आपको visible हो जाएगा, और चाहो तो आप link description में दे रखे हैं, वहाँ से भी available कर सकते हो, okay, thank you, good luck, west of luck, data को जस्तरा से आपको use करना है, कर सकते हो